है इस वीडियो रिकॉर्डिंग में। देखिए, सबसे बड़ी समस्या यह है कि पशु जो है वो ब्याह जाते हैं, फिर आदमी बहुत परेशान रहता है, साहब जेर नहीं निकल रही है। अब जेर इसलिए नहीं निकलती है, आप उसको खूंटे से तो बांधे हुए हैं, उसे एक्सरसाइज तो हो नहीं रही। जो जानवर चलने जाते हैं वो बड़ी आसानी से मतलब जेर वेर को निकाल देते हैं। खैर उस बात को छोड़िए, ये देखिए ये जेर रुक गई है इस पशु में, इस पशु में जेर रुक गई है। अब आप इसमें या तो जैसे पशु आपका ब्यारा है तो आप उसमें प्रगमा लगा दीजिए। दो एम एल प्रगमा होता है, उसमें क्लोप्रोस्टिनॉल है, प्रगमा है, स्टिमुलेट है, ल्यूटालाइज है, आप किसी को भी लगा सकते हैं। वेटमेट भी है इसमें, तो उसको आप देख सकते हैं। ये जो है प्रगमा जो है ये वो अल्फ़ा पी जी टू है, ये कार्पस ल्यूटियम को ख़त्म कर देता है, तो ये फिर जेर निकल आती है। तो ये कोई बड़ी समस्या नहीं है, पर जेर पे इतने परेशान मत होइए। देखिए आपके जानवर को वो तो मैस्टाइटिस तो नहीं हो रही, अन्यथा आदमी जेर से ही परेशान रहता है। और बहुत से लोग ये भी करते हैं, साहब जब तक जेर नहीं निकले बच्चे को दूध नहीं पिलाए। अरे बच्चा बच्चा तो अगर कुदरत में पैदा हो, चाहे आदमी का हो, चाहे कुत्ते का हो, चाहे बिल्ली का हो, वो तो थन को ढूंढ ही लेता है पैदा होते, तो उसे क्यों आप ऐसा कर रहे हैं। देखिए एंटीबॉडी जो है चार घंटे तक ही निकलती है, जो प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाती है। अगर आप बच्चे को मतलब दूध नहीं पिलाएंगे पैदा होते ही तो आप धोखे में रह जाएंगे। आदमी का बच्चा मर जाए, आदमी की आदमी की अम्मा मर जाए किसी बच्चे की तो तो वो ज़िंदा रह जाता है, पर गाय का की अम्मा मर जाए तो वो जो है वो ज़िंदा नहीं रहता है। उसको उसकी एंटीबॉडी जो है सारी जो है आदमी में खून से आ जाती है, उसमें जो है दूध से आती है। और दूध पिलाना बहुत ज़रूरी है, पाँच छः दिन का दूध। लोग कहते भी है कि मैं तुझे छठी का दूध याद करा दूंगा। छठी के दूध में छः दिन तक ह्यूमन एंटीबॉडी काफ़ी आती है, गाय में भी एंटीबॉडी बहुत आती है। और अगर आपके पास खीर ज़्यादा हो गया तो आप और जानवरों को भी पिला दीजिए, पर ये पहले चार घंटे में ही आती है। तो ये इसमें मैंने आपको बताया कि ये जो है वो आ, इस तरह से मतलब कहाँ गया वो मस्ती आउट। इसकी होम्योपैथिक दवाई भी है, ये तो मैंने आपको बताया क्लोप्रोस्टिनॉल। और इसके देखिए ये जेर आउट है, ये जेर आउट अभी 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 मेरे पास आया था टेलीफोन के साथ, मैंने गाय ब्याई थी, जेर आउट दे दिया। वो वो, वो इसको भी आप ट्राई करते हैं, ब्रिटिश फार्माकोपिया का है ये जेर आउट। तो मैं इसका कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं कर रहा हूँ, पर मुझे अभी अभी एक कृषक ने ये बताया है कि जेर आउट मैंने दे दिया साहब, तो उसकी जेर गिर गई। धन्यवाद, आपने सुना। मेरा टेलीफोन नंबर eight nine Seven nine seven four eight six eight six है। और हम लोग जो है ऑनलाइन मदर डेयरी में एडवाइजमेंट भी करते हैं, जिसके लिए आप संपर्क कर सकते हैं। Triple nine seven eight eight nine तीन सौ बाईस राकेश राठौड़ जी है, आप इनसे संपर्क करिए। इनका नंबर जो है triple nine seven eight eight nine तीन सौ बाईस है। धन्यवाद, आपने सुना।